जिल्ला आलिपूर द्वार पच्छिम बंगाल के कालचिनी चाबगान आठ वर्ष से बंद पड़ी थी जो की 2010 में खुला त्रिपक्षिया बैठक होने के बाद कुछ चुकती हुई थी जैसे की राशन, पानी, मेडिकल सुविदा, पी एप, गिरेजुटी अन्या बहुत परकार की चुकती जो अभी भी सुचारू रूप से नहीं चल रही है जिस कारण लेबरों की दसा बहुत ही खराब है हमरे के समयसिया आए है आए कि एखन ना दवाई आए ना राशन आए ना कुछ भी न खेसी भी पेवाई राशन के बदालते ही यहां के जनता कुछ चला था है एखन इह हपता हमरे काम करब तो तो तीन ठो परमेंट हमरे के दियू रही जाए कशिछ तरलाव खेशान के पुतर शर्कार बटले रासन प्रवास को देवें कितना दिन में देवा थाई हप्ता हप्ता देवा था है हम रहे बगान अच्छा चलता खुयल जाता अधर हम रहे आच्छा जिंदगी परवरीस होती दोनों चाबागान 2010 में खोला लेकिन राशन, मेडिकल, पीएप एवंग गरेजुटी का पैसा आठ साल से काटा जा रहा है पर पीएप ओपिस में जमा नहीं हुआ गरेजुटी का भी पैसा 2003 से अब तक रिटाइट लोगों को मिला नहीं है काम पूरा हो जाने पर भी सुचारो सबताहिक बेतन नहीं मिल रहा है अभी से मजदूर लोग किन्वा दिन बंचीत होते जा रहा है जो भी अभी वर्तमान वेतन है जिससे घर का संसार नहीं चल रहा है बच्छों कर ठीक से पढ़ाय लिखाय नहीं हो रहा है जिससे करण बहुत सा जो मेल वरकर है को मेल वरकर लोग अपना घर वाली को अपना मिस क्या उनने मेडम ने एही कहा कि उन्होंने उनका जो उपर अस्तरिया उत्रा धिकारी है इसको मैं जनाओंगा और इसको लेके सरकरी तोर पर एक बैठाक तिरिपाखिक बैठाक करकी इसका हल निकाले का उन्होंने अस्वाशन दिया है ऐसा उनको कहा था लेकिन आभी तक भ जल्द से जल्द सरकार एवंग कमपनी करे तथा लेवर की हालत सुधारने के लिए दबाव बनाने के लिए अस्थानिया वीडियो श्रीमती एलसी लेपचा 9434746850 में दबाव बनाए ताकि संपूर्ण चाबागान सहीरूप से सुचालित चल सके मैं हरिहरनाग बंसी जल्द से जल्द से जल्द सके लिए स्था भर्ण बंसी इंदाव भी ये खिवचा है।